नमस्कार दोस्तों, Sehat Aur Jeevan Shaili में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे सिंघाड़े के बारे में, जो एक स्वादिष्ट और पौष्टिक फल है। सर्दियों के मौसम में यह आसानी से उपलब्ध होता है और कई गजब स्वास्थ्य लाभों से भरपूर होता है। ये कई तरह के बीमारियों में फायदेमंद होते हैं। इसे व्रत और उपवास के खाने में भी अलग अलग तरह से शामिल किया जाता है। सिंघाड़े की खास बात यह है कि इसमें तमाम तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, लेकिन ये कैलोरी बहुत ही कम होती है, इसलिए आप आराम से बिना वजन बढ़ने की चिंता किए इसका मजा ले सकते हैं। 100 ग्राम सिंघाड़े में मात्र सत्तानवे कैलोरी होती हैं और ये fibre, protein, manganese, potassium, copper, vitamin B six जैसे बहुत से पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसके सेवन से कई बीमारियां कोसों दूर रहती हैं। तो आइए इसके महत्वपूर्ण फायदों के बारे में जानते हैं। शरीर से कमजोरी दूर करें। सिंघाड़े में कार्बोहाइड्रेट, आयरन, कैल्शियम, जिंक और फास्फोरस जैसे तत्व पाए जाते हैं, जो एनर्जी के लेवल को बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। अगर आप शरीर में कमजोरी महसूस करते हैं तो सिंघाड़े को डाइट में शामिल कर सकते हैं। हड्डियों और दांतों के लिए लाभदायक। सिंघाड़ा में कैल्शियम पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। अगर आप इसका सेवन नियमित रूप से करते हैं तो यह हड्डियां और दांतों को मजबूत करने में सहायक है। बालों के लिए फायदेमंद। सिंघाड़े का सेवन बालों की समस्या के लिए भी फायदेमंद माना जाता है। इसमें मौजूद लॉरिक एसिड बालों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर। सिंघाड़ा खाने से शरीर को प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स मिलते हैं। ये वो मॉलिक्यूल होते हैं जो शरीर को नुकसान पहुंचाने वाले फ्री रेडिकल्स से बॉडी की रक्षा करते हैं। स्टडीज से पता चला है कि सिंघाड़े में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर को फ्री रेडिकल्स से मुक्त करते हैं, जो बहुत सी गंभीर बीमारियां पैदा कर सकते हैं। सिंघाड़े का सेवन रक्त संबंधी समस्याओं को भी ठीक करता है। साथ ही मूत्र संबंधी रोगों के उपचार के लिए सिंघाड़े का प्रयोग बहुत फायदेमंद है। दस्त लगने पर भी सिंघाड़े का सेवन रामबाण उपाय है। गर्भावस्था में सिंघाड़े का सेवन करना माता और शिशु के लिए बहुत फायदेमंद होता है। इससे गर्भपात का खतरा भी कम होता है। इसके अलावा सिंघाड़ा खाने से मासिक धर्म संबंधी समस्याएं भी ठीक होती हैं। पेट की समस्या में लाभदायक। सिंघाड़े में उच्च मात्रा में फाइबर होता है, जो पाचन क्रिया को बेहतर बनाने में मदद करता है। यह कब्ज, अपच और पेट फूलने जैसी समस्याओं को दूर करने में भी मददगार होता है। पेट की समस्या से राहत पाने के लिए सिंघाड़े का सेवन कर सकते हैं। एक्सपर्ट के अनुसार सिंघाड़े का आटा आंतों के लिए काफी फायदेमंद है। बवासीर जैसी मुश्किल समस्याएं भी सिंघाड़े के प्रयोग से ठीक हो सकती हैं। नियमित तौर पर सिंघाड़े का प्रयोग कर आप इससे निजात पा सकते हैं। थायराइड में लाभकारी। थायराइड के मरीजों के लिए सिंघाड़े का सेवन फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि सिंघाड़े में मौजूद आयोडीन, मैग्नीज जैसे मिनरल्स थायराइड की रोकथाम में अहम भूमिका निभा सकते हैं। वजन घटाने के लिए अगर आप अपने बढ़ते वजन से परेशान हो चुके हैं तो सिंघाड़ा का सेवन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। सिंघाड़े में बहुत कम मात्रा में कैलोरी होती है, जो बेली फैटी को कम करने में मदद कर सकता है।
इसका सेवन आप नाश्ते के समय कर सकते हैं। मधुमेह रोगियों के लिए फायदेमंद। सिंघाड़े का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, जिसका मतलब है कि यह रक्त शर्करा के स्तर को धीरे धीरे बढ़ाता है। यह मधुमेह रोगियों के लिए फायदेमंद होता है क्योंकि यह रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। सिंघाड़े में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करते हैं। यह सर्दी, खांसी और संक्रमण से बचाने में मदद करता है। हृदय स्वास्थ्य के लिए अच्छा। सिंघाड़े में मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे खनिज होते हैं, जो हृदय स्वास्थ्य के लिए अच्छे होते हैं। यह रक्तचाप को कम करने और हृदय रोग के खतरे को कम करने में मदद करता है। डिहाइड्रेशन की समस्या में फायदेमंद। यह शरीर में पानी की कमी को दूर करता है। अगर आप कम मात्रा में पानी पीते हैं तो डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है। ऐसे में आप इस फल का सेवन कर पानी की कमी को दूर कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं सिंघाड़े का सेवन कैसे करें। आप सिंघाड़े को उबाल कर, भून कर या कच्चा खा सकते हैं। आप इसे सलाद, करी और सूप में भी मिला सकते हैं। सिंघाड़े का आटा भी बनता है, जिसका उपयोग रोटी, पराठे और मिठाइयाँ बनाने के लिए किया जा सकता है। सिंघाड़ा न केवल स्वादिष्ट है, बल्कि यह स्वास्थ्य के लिए भी बहुत फायदेमंद है। इसे अपनी सर्दियों की डाइट में ज़रूर शामिल करें और इसके अद्भुत लाभों का आनंद लें। इस तरह की और सेहत से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।